Hello everyone, welcome to Electrical Engineering M C Qs. आज के सेशन में हम लोग आपके आने वाले examination I T I instructor electrician और वायरमैन के एग्जामिनेशन के लिए क्लास टेन डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम लोग Batteries and Cells के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और डेटास को डिस्कस करेंगे। देखिए गाइस, ये जो सेशन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आपको हंड्रेड परसेंट मैं बता देता हूँ, एक से दो क्वेश्चन जो है आपको एग्जामिनेशन में डेफिनेटली देखने को मिलेंगे आपके सीबीटी टू के एग्जामिनेशन में। आपने देखा होगा Batteries और सेल्स में काफ़ी बार आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा था कि इलेक्ट्रोलाइट कौन सा कौन सा यूज होता है, ठीक है, अलग अलग टाइप के cells, primary cell, secondary cell, ये सारी चीज़ें जो हम लोग हमारे सेशन के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। सो बने रहिएगा एंड तक, अच्छी तरीके से आपको सेशन समझ में आएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। सो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमें प्रीवियस सेशन का आंसर डिस्कस करना होगा, जो हमने हमारा सेफ्टी साइंस का जो एक हमारा सेशन लिया था बिफोर दिवाली, क्लास नंबर नाइन था हमारा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आपने इसको नहीं जाके देखा होगा तो प्लीज़ डेफिनेटली वॉच कीजिएगा। इसमें से भी एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा ही जाएगा आपको, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन हमने क्या पूछा था, which rule in the Indian electricity rule deals with the instruction for restoration of person suffering from the electrical shock. किसी अगर पर्सन को इलेक्ट्रिकल शॉक लगता है, ठीक है, तो उसको किस तरीके से रिस्टोर किया जाए, उसका जो प्रावधान है उस कौन से रूल में, इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल में, तो रूल नंबर चौवालीस उसको डिफाइन करता है। ऑप्शन डी आप इसका करेक्ट आंसर आ गया। और इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दिया था उन टॉप फाइव स्टूडेंट्स के नाम है मयूर वाहने, प्रशांत शर्मा, विशाल खलाडे, Gaurav Dadarao and Yogesh Wagh. So shout out to you guys, you the top five aspirant जिन्होंने इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट किया है। और अगर आप भी चाहते हो कि आपका नाम मैं मेरा नेक्स्ट सेशन में लूँ, सेशन को एंड तक देखिए गाइस, ऐसा नहीं कि आपको डायरेक्टली अभी स्किप करना है, सेशन के एंड पे जाके वॉच करना है। सेशन को एंड तक देखिएगा, सेशन के एंड में जो भी मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है उसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Okay, I will choose the top five aspirant जो सबसे करेक्ट आंसर सबसे पहले हमें प्रोवाइड कराते हैं। ओके, सो अभी हम लोग हमारे सेशन को कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं अभी हमारा सबसे पहला question on batteries and cell. Question one क्या है, which cell which law in which the secondary cell work. Simple सा क्वेश्चन है, सेकेंडरी सेल कौन से लॉ के ऊपर वर्क करता है, तो इसका करेक्ट आंसर आया हमारा फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस। देखिए Lenz's law, Joule's law, Faraday's law of electromagnetic induction तो यहाँ पे आएगा नहीं। सिंपल है, फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस के ऊपर ये हमारा सेकेंडरी सेल वर्क करता है। सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how the capacity of battery specified. देखिए Batteries की जो कैपेसिटी है, काफ़ी कबार जो एस्पिरेंट्स है वो वोल्ट में यहाँ पे करेक्ट आंसर मार्क करके आते हैं, लेकिन ये गलत हो जाएगा, ठीक है। जो Batteries की कैपेसिटी रहती है उसकी ए एच कैपेसिटी रहती है जनरली, इसको हम लोग कहते हैं एम्पियर आवर कैपेसिटी। ओके, इसकी एफिशिएंसी भी रहती है, एक तो वाट our efficiency रहता है, दूसरा रहता है हमारा ए एच एफिशिएंसी, ठीक है। दोनों भी अच्छी तरीके से पढ़ लेना है आपको। A H that means ampere hour में हमारी Batteries की जो कैपेसिटी है वो स्पेसिफाई किया जाती है, ना कि वोल्टेज। ओके, ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, primary battery is such a battery that. देखिए अगर हम दो तरीके के Batteries की बात करते हैं, एक तो होती है प्राइमरी बैटरी एंड then है सेकेंडरी बैटरी। तो प्राइमरी बैटरी एक ऐसी बैटरी है जिसके अंदर उसमें से कौन सी टर्म्स करेक्ट है, देखिए जो हम लोग रिचार्ज नहीं कर सकते, it can not be recharge. Option D यहाँ पे हमारे करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसीलिए हम लोग इसके इस टेबल जो है, इस कंपैरिजन के टेबल को हम लोग अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, सो सो that हमें समझ में आएगी कि प्राइमरी सेल और सेकेंडरी सेल में एक्चुअल डिफरेंस क्या होता है करके। अब देखिएगा It is an instant E M F producing device, ठीक है। प्राइमरी सेल को कोई रिचार्ज नहीं करना पड़ता, डायरेक्टली हमें ई एम एफ हमें देखने को मिलता है, ठीक है। अगर हम लोग यूज़ कर सकते हैं, रेडी टू यूज़ हमारा सेल है, लेकिन इसको हम लोग चार्ज नहीं कर सकते, it can not be recharge, simply यहाँ पे लिखा गया है। लेकिन हालांकि अगर हम लोग सेकेंडरी सेल की बात करते हैं तो इसको हम लोग चार्ज करते बाय यूजिंग इलेक्ट्रिकल सप्लाई से और उसके बाद हम लोग ई एम एफ प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। अगर चार्ज है तो ऑलरेडी हम लोग उससे ई एम एफ तो ले ही सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक बेसिक फैक्ट बता दे रहा हूँ, इसको रिचार्ज नहीं कर सकते, इसको हम लोग रिचार्ज कर सकते हैं सेकेंडरी सेल को। ये इसका जो वेट रहता है प्राइमरी सेल का वो लाइट इन वेट रहता है, ठीक है, और इसका जो वेट है वो हैवी रहता है कंपैरिजन टू प्राइमरी सेल। ये क्वेश्चंस हम लोग इसी के माध्यम से बनेंगे गाइस। अगर आपको क्वेश्चन वन बाय वन पूछा गया तो आपको प्राइमरी सेल और सेकेंडरी सेल का डिफरेंस आपको डेफिनेटली याद होना चाहिए कि एग्जामिनेशन में कुछ भी तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। प्राइमरी सेल के एक मेजर फैक्ट क्या है कि ये हमारा लो करंट लो वोल्टेज पे सप्लाई करता है, हालांकि सेकेंडरी सेल एक हाई करंट और कंपैरेटिवली मोर वोल्टेज प्रोड्यूस करता है as compare to the primary cell. Okay, next आता है काफ़ी चीप है, सस्ता है और ये उसकी लाइफ जो है वो भी शॉर्ट है। उसी तरीके से अगर हम लोग सेकेंडरी सेल की बात करते हैं तो कॉस्टली आता है और इसकी लॉन्गर लाइफ आती है। It transform chemical energy into electrical energy, very very important. यहाँ से फैक्ट बन के क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये chemical energy to electrical energy transform करता है। लेकिन सेकेंडरी सेल में क्या होता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करता है certain action energy and the chemical and then chemical reactions reproduces the electricity, ठीक है, रिवर्सिबल प्रोसेस होती है। तो ये आपको बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए between primary cell and secondary cell. Next question है हमारा, what is the output voltage of mercury cell, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट सा और बेसिक सा क्वेश्चन आएगा। अगर आपको एक आध बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया तो आपको वोल्टेज ही पूछा जाएगा मोस्ट प्रॉब्ली। तो जो आउटपुट वोल्टेज है मर्क्यूरी सेल का वो कितना है, वो है हमारे पास one point three five volt. Option B इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अभी आपको अलग अलग क्वेश्चंस को नहीं गो थ्रू करना पड़ेगा, मैं आपको टेबल मेंशन करा देता हूँ। अब देखिए इससे आपके दो से तीन क्वेश्चन बनेंगे कि किस तरीके से मैं आपको बता दूँ। सबसे मेजर चीज़ है, दो तरीके के सेल आपको पता होनी चाहिए कि प्राइमरी और सेकेंडरी सेल। प्राइमरी सेल ये हो गया, ठीक है, और सेकेंडरी सेल हमने ग्रीन कलर में हाईलाइट करके रखे। इसमें सबसे ज़्यादा क्या बनेगा आपको कि zinc chloride is a type of primary cell और नॉट, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको ध्यान में रखना होगा it is a primary cell, ठीक है। क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि which of the following is not a secondary cell, इसमें हमारा सिल्वर ऑक्साइड दीजिए तो वो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। अभी देखिए प्राइमरी सेल में आता है carbon zinc, zinc chloride, manganese alkaline, silver oxide, lithium और मर्क्यूरी। इसके रिस्पेक्टिव वोल्टेजेस जो है वो मैंने ऑलरेडी मेंशन करा दिया। सेकेंडरी सेल में अगर हम लोग बात करते हैं लीड एसिड, निकल आयन, जिसको हम लोग एडिसन सेल करके भी कहते हैं, ये क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि Edison cell is also called as a lead acid, nickel ion, nickel cadmium, silver zinc, ऐसे भी ऑप्शन क्वेश्चन बेसिक बेसिक से क्वेश्चन बन जाता है एग्जामिनेशन में, तो ध्यान में रखना होगा कि निकल आयन सेल को ही हम लोग एडिसन सेल करके मेंशन करते हैं। Nickel cadmium, silver zinc and silver cadmium, तो इसकी जो रिस्पेक्टिव वोल्टेजेस है इस टेबल के माध्यम से मैंने मेंशन करा दिया, अच्छी तरीके से समझ लेना होगा। ओके, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, what is the method of charging if the battery is to be charge for a short duration at a higher rate. Higher rate पे हमें शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए चार्ज करना पड़े बैटरी को, तो उसको हम लोग कौन सी चार्जिंग मेथड कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं बूस्ट चार्ज। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। बूस्ट चार्जिंग हम लोग उसको कहते हैं, शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए हमें हायर रेट पे चार्ज करना रहता। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which electrolyte is used in a carbon zinc dry cell. अब देखिए कार्बन जिंक ड्राई सेल में इसमें से कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज किया जाता है, यही क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे आज के सेशन का। अब देखिए मैं आपको वेराइटीज बताता हूँ। एक क्वेश्चन आपको बनेगा कि नेगेटिव जो है, ठीक है, एक तो नेगेटिव इलेक्ट्रोड कौन सा है, दूसरा पॉजिटिव इलेक्ट्रोड कौन सा है, कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज किया गया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो पोर्शन है गाइस, इससे आपको डेफिनेटली पूछा जाएगा। लाइक कौन से सेल का नेगेटिव इलेक्ट्रोड कौन सा होता है, किससे बना रहता है, पॉजिटिव इलेक्ट्रोड, और कौन सा इलेक्ट्रोड उस सेल के अंदर यूज किया जाता है। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा, ये अच्छी तरीके से प्रिपेयर करके जाना है। मोस्ट प्रोबेबल चांसेस कि एक क्वेश्चन डेफिनेटली यहाँ से आपको पूछा जाएगा। ओके, अभी देखिए कार्बन जिंक ड्राई सेल में हमारा कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज होता है, वो होता है एल्यूमिनियम अमोनियम क्लोराइड, ठीक है, not aluminium, it's ammonium chloride. Option B यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देख सकते हो ammonium chloride N H four N H four C L, ठीक है। ये आपको डायरेक्टली केमिकल कंपोजिशन दे के भी ऑप्शन में आपको बन सकता है, ठीक है, कि N H three C L इस तरीके से N H two C L, तो आपको ये भी ध्यान पता होना चाहिए N H four C L मतलब क्या होता है, अमोनियम क्लोराइड की हमारा इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है। जिंक केसिंग किसकी है, एनोड की है, ठीक है। यहाँ पे मैग्नीज ऑक्साइड भी है, यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल कौन सा होता है, ठीक है। तो आपको अच्छी तरीके से ऑब्जर्व करके इसका प्रिपरेशन करना होगा। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which is used as an electrolyte in a lead acid battery. Lead acid battery में हम लोग कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार ये पूछा गया, ठीक है, बाकी जे के एग्जामिनेशन वगैरह में और आपको भी पूछा जाएगा, पूछ, पूछा ही जाएगा डेफिनेटली, ठीक है। तो अच्छी तरीके से ध्यान में रखिएगा। इलेक्ट्रोलाइट की अगर हम लोग बात करते हैं लीड एसिड बैटरी के, तो वो रहता है हमारा डाइल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। डाइल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड ये हमारा लीड एसिड बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट करके यूज किया जाता है। ओके, ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which material is used to make a negative plates in a lead acid battery. Lead acid battery में अभी हम सेम नेगेटिव प्लेट कौन से मटेरियल की बनी रहती है, वो हमारी स्पॉन्ज लीड की बनी रहती है। स्पॉन्ज लीड की हमारी नेगेटिव प्लेट जो है बनाई रहती है, ठीक है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड। ओके, सिंपल है। इसका हमें एक्चुअल जो स्कीमेटिक है ये आ, हमारे लीड एसिड बैटरी का यहाँ पे मैंने मेंशन करा दिया। ओके, जनरली आपको एक ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है कि इसकी आपको आ, एक आ, सेल है, ठीक है, तो आपको एम्पियर कैपेसिटी बढ़ानी है तो आप क्या करोगे, और आपको वोल्टेज कैपेसिटी बढ़ानी है, तो वोल्टेज कैपेसिटी बढ़ानी है तो आप क्या करोगे, सीरीज में सेल्स को कनेक्ट करोगे, ठीक है। अगर एम्पियर कैपेसिटी बढ़ानी है तो आप उसको पैरेलल में कनेक्ट करोगे। काफी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसलिए हमने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है सेशन के अंदर। स्पॉन्ज लीड का ये हमारा निगेटिव प्लेट रहती है लीड एसिड बैटरी के अंदर। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which cell is most often used in a digital watches. Digital watches में हमारे कौन से सेल इस्तेमाल किया जाता है, उसको हम लोग कहते हैं मर्क्यूरी सेल। हालांकि इसको बटन सेल करके भी एक मार्केट में नाम है, ठीक है, ये इसको हम लोग कहते हैं मर्क्यूरी सेल, ठीक है। इसमें जो स्टील कैप रहती है वो हमारे रहते हैं नेगेटिव, ठीक है, जो उसका आउटर कवरिंग रहता है हमारा पॉजिटिव रहता है, ठीक है।
तो इस तरीके से आपको ध्यान में रखना होगा कि डिजिटल वॉचेस के अंदर हम लोग मर्क्यूरी सेल को इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what is the function of fine selector switch in a battery charger. देखिए बैटरी चार्जर में फाइन सिलेक्टर स्विच का क्या काम होता है, उसको हम लोग सेलेक्ट जो करंट रेटिंग है उसको सिलेक्ट करने के लिए काम में आता है। चार्जिंग टाइम नहीं गाइस, वोल्टेज रेंज नहीं, चार्जिंग मेथड नहीं, करंट रेटिंग कितने एम्पियर से हमें चार्ज करना है उस बैटरी को, उससे हम लोग डिफाइन करते हैं फाइन सिलेक्टर स्विच से। ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, determine the specific gravity of a electro. यहाँ पे बोला क्या गया कि what is the purpose of hydrometer is used in a charging of a battery. तो उसका करेक्ट आंसर है to determine the specific gravity of electrolyte. Question हमने आंसर जो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया था। पर्पस क्या है हाइड्रोमीटर का, जो हम लोग बैटरी चार्ज करते हैं उसके वक्त ये यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उससे हम लोग स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है इलेक्ट्रोलाइट का, इससे हम लोग पता करते हैं, ठीक है। हाइड्रोमीटर का क्या काम होता है, during a charging of battery, उससे हम लोग स्पेसिफिक ग्रेविटी पता करते हैं इलेक्ट्रोलाइट की। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा जरूर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which is used as a positive electrode in a dry cell. अभी मैं आपको इसके बाद एक टेबल मेंशन करने वाला हूँ, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए आपको ऐसे मल्टीपल क्वेश्चंस पूछ सकते हैं कि यहाँ पे पॉजिटिव इलेक्ट्रोड कौन सा होता है, नेगेटिव इलेक्ट्रोड कौन सा होता है। अभी देखिए ड्राई सेल में अगर हम लोग पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की बात करते हैं तो वो कार्बन का रहता है। ओके, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए कार्बन जिंक सेल को ही हम लोग लेक्लांच सेल या फिर ड्राई सेल करके भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट टेबल के अंदर हम लोग ये अलग अलग टाइप के हमारे पास जो सेल्स है, प्राइमरी सेल्स है, उसको हम लोग देख लेते हैं। देखिए गाइस यहाँ पे स्पेसिफिकेशन एक कॉलम में, यहाँ पे अलग अलग टाइप के, सबसे पहला है हमारे पास में कार्बन जिंक, दूसरा है अल्कलाइन मैग्नीज, ठीक है, दूसरा है तीसरा है हमारे पास मर्क्यूरी और नेक्स्ट है हमारे पास में सिल्वर ऑक्साइड। अभी देखिए इसमें नेगेटिव कौन सा रहता है, वो रहता है हमारे जिंक का बना हुआ, अल्कलाइन मैग्नीज में रहता है जिंक का, सारे इसमें जिंक का रहता है। आप ये कॉमन ध्यान में रख लीजिएगा। पॉजिटिव रहता है कार्बन जिंक में कार्बन का, अल्कलाइन मैग्नीज में हमारा मैग्नीज ऑक्साइड रहता है, डाइऑक्साइड रहता है, मर्क्यूरी में मर्क्यूरिक ऑक्साइड रहता है और सिल्वर सिल्वर ऑक्साइड में सिल्वर ऑक्साइड ही रहता है। इलेक्ट्रोलाइट कौन सा रहता है, अमोनियम क्लोराइड यूज किया जाता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और अल्कलाइन ये हमारे अल्कलाइन मैग्नीज में यूज किया जाता है, मर्करी में हमारा अल्कलाइन यूज किया जाता है और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हमारे सिल्वर ऑक्साइड में यूज किया जाता है। इसका नॉमिनल वोल्टेज कितना है, वन पॉइंट फाइव वोल्ट है, ठीक है। कार्बन जिंक का अल्कलाइन का one point five, similarly mercury का भी रेंज बताया गया और सिल्वर ऑक्साइड का सिल्वर ऑक्साइड का भी आपको मैंने मेंशन कर दिया। मैक्सिमम करंट कितना प्रोड्यूस कर सकता है ये, ठीक है, उसकी वाटर कैपेसिटी कितनी, एज कैपेसिटी कितनी, ये आप ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और उसका टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में गाइस स्टोरेज और ऑपरेटिंग टेम्परेचर कितना होता है, ये हमने चारों भी प्राइमरी सेल्स का यहाँ पे मेंशन करा दिया। इसको अच्छी तरीके से एग्जामिनेशन के पहले गो थ्रू करिएगा। अभी से अगर आप सिर्फ पढ़ के भी देखते हो दो से तीन बार, ठीक है, देखिए पढ़ाई का जो स्ट्रेटेजी होता है वो आपको चेंज करना पड़ेगा इस, ठीक है। हर एक एग्जामिनेशन में आपको जो फैक्चुअल डेटाबेस क्वेश्चन रहता है, जो डेटाबेस क्वेश्चन रहता है, आपका ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको हर दिन रट्टे रट्टा मारना है उसको, ठीक है। आपको क्या करना है कि एग्जामिनेशन से सात दिन पहले, दो से तीन दिन पहले इसको गो थ्रू कर लेना है अच्छी तरीके से। और अभी अगर आप अच्छी तरीके से आज, आज का सेशन देखते हो तो इसको नोट डाउन करिएगा, ठीक है। हर चार पाँच दिन में इसको एक बार गो थ्रू कर लेना, सो that क्या है ना कि वो रिफ्रेश होते रहता है आपके माइंड में और आपको अच्छी तरीके से चीज़ें पता रहती है। लेकिन एक एक क्वेश्चन में अगर मिस हो जाता है तो आप ध्यान में रख लीजिए, उसके दो मार्क आपके मिस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी होगी। बढ़ते भी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारे पास guys, Why the vent plug is kept open during the charging of a battery. जब भी हम लोग बैटरी को चार्ज करते हैं तो जो हमारा वेंट प्लग है उसको ओपन क्यों रहता है? वेंट that means जिससे हम लोग क्या एयर को फ्रीली रिलीज कर सके। तो क्या है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा to escape the gas freely. Gas को फ्रीली एस्केप करने के लिए चार्जिंग के वक्त हम लोग जो वेंट प्लग को है ओपन करके रखते हैं। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, in which method the battery is charge at a low current for long period. ठीक है, लॉन्गर पीरियड के लिए लो करंट पे हम लोग चार्जिंग करते हैं। कभी कभी हम होता है ना कि हमें एक हमारे पास जो टाइम होता है, ठीक है, एक शॉर्टर ड्यूरेशन ना होते हमें काफ़ी लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए उसको बैटरी को चार्ज करने की ज़रूरत रहती है। ठीक है, सो that जब भी हम लोग रिटर्न आए या फिर हम लोग का इसके उसकी जो एप्लीकेशन है उसके अकॉर्डिंगली डिज़ाइन कर सके। तो अगर हमें लॉन्गर पीरियड के लिए लो करंट पे चार्ज करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं trickle charging method. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा गया मोस्ट एग्जामिनेशन में, आप देखिएगा ट्रिकल चार्जिंग मेथड ये लो करंट लॉन्गर पीरियड के लिए यूज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ गाइस। आपके लिए मैंने जैसे आपको मैंने प्रॉमिस किया था कि हमने I T I instructor electrician और वायरमैन के लिए टेन सुपर मॉक टेस्ट हमने रिलीज कर दिया हमारे एप्लीकेशन के ऊपर। अगर आपने इसको नहीं ज्वाइन किया होगा तो डेफिनेटली ज्वाइन कीजिएगा। एक कूपन कोड मैंने आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, हालांकि हमने दिवाली के पहले भी आपको स्पेशल कूपन कोड दिया था, लेकिन अभी भी आपको ऑन डिस्काउंटेड रेट पर ही ये मिल रहा है। ठीक है, वन फोर्टी नाइन में टेन सुपर मॉक टेस्ट इसका स्केड्यूल हमने मेंशन करा दिया, चार से पांच मॉक ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, उसका स्केड्यूल आप ऑलरेडी मिल जाएगा जब भी जैसे आप एप्लीकेशन को ज्वाइन करते हो। ठीक है, ये वन फोर्टी नाइन में आपको टेन मॉक टेस्ट है, लेकिन आपको एक चीज़ बता देता हूँ गाइस, इसमें सिर्फ फोर्टी क्वेश्चन हमने डाल के नहीं रखे। इस फोर्टी क्वेश्चन के साथ में हर एक क्वेश्चन में जो भी इंपॉर्टेंट फैक्चुअल डेटा होता है वो हमने मेंशन किया, सो that आपको अलग अलग क्वेश्चन की प्रिपरेशन हो सके। ठीक है, इसको लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा और dream twenty five coupon code को मत मिस कीजिएगा, क्योंकि इससे आपको डायरेक्टली फिफ्टी रुपीज़ का ऑफ मिल सकता है। ठीक है, तो आप इसको डेफिनेटली यूज़ कीजिएगा। इसका मैंने एक्सटेंडेड डेट कुछ भी नहीं रखा है, आप उसको जब चाहे आप उसको ले सकते हो। ओके, आपको क्या करना पड़ेगा, Electrical Engineering MCQs का प्ले स्टोर से आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। इस टेस्ट सीरीज में आप I T I C B T two super mock test को देखिएगा, वहाँ पे इसको ज्वाइन करने से पहले आपको एक कूपन कोड लगाना होगा और उसको आप जाके अटेंड कर सकते हो। ठीक है, काफ़ी अच्छी तरीके से हमने इसको मॉक टेस्ट रिलीज कर दिया। काफ़ी एस्पिरेंट्स हैं, अराउंड काफ़ी सारे लोगों ने जिनको मैंने ऑलरेडी मेंशन किया था उन्होंने ज्वाइन करके रखा है। अगर आपने अभी तक नहीं ज्वाइन किया होगा तो उसको आज से प्रिपरेशन करना शुरू कीजिएगा, सो that आपके जो क्वेश्चन है गाइस, आप देख सकते हो फोर्टी क्वेश्चन हर एक मॉक टेस्ट में, ऐसे दस मॉक टेस्ट है, आपके चार सौ क्वेश्चन तो यहीं पे प्रिपेयर हो रहे हैं और हर एक क्वेश्चन में आपको जो मैंने अलग अलग डेटा मेंशन किया उसके साथ आपकी मल्टीपल प्रैक्टिस होती है गाइस। ठीक है, तो ये आपको फायदेमंद रहेगा आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है, इसको डेफिनेटली ज्वाइन कीजिएगा। I T I super super mock test, जिसमें नंबर ऑफ मॉक टेस्ट है टेन मॉक टेस्ट। ठीक है, आप इसको सेलफोन से अटेम्प्ट कर सकते हो। अभी हम लोग देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, which material is used as a cathode negative electrode in a silver oxide battery. Silver oxide battery में हमारा नेगेटिव इलेक्ट्रोड कौन सा रहता है, वो रहता है हमारा जिंक। अभी हमने देखा ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the electrochemical equivalent E C E of a silver. ठीक है, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट क्या है सिल्वर का, वो है हमारे पास one point one one eight two मिलीग्राम पर कूलम। ये एम जी मतलब क्या है, milligram per coulomb. Option D यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। एक टेबल के माध्यम से जो है मैंने इंपॉर्टेंट मेंशन करके रखे, सिर्फ आप उतना ध्यान में रख लीजिएगा गाइस। देखिए क्या है कि हमारे पास में hydrogen, aluminium, copper, silver, zinc, nickel, chromium, iron, lead, mercury और गोल्ड, इसके वैलेंसी भी ध्यान में रख लीजिएगा। और मेजर जो आपको क्वेश्चन बन सकता है वो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट बन सकता है, जिसमें आपको एल्यूमिनियम, कॉपर, सिल्वर, लीड और गोल्ड का डेफिनेटली पूछा जाएगा। हालांकि आपको मर्क्यूरी भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है, बाकी भी आप ध्यान में रखिएगा। ये जो ये फर्स्ट सेकंड कॉलम है और इसके नेम ऑफ एलिमेंट, ये आप इतना अच्छी तरीके से पता कर ध्यान में रख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एक डेफिनेटली आ सकता है। ओके, हालांकि अगर अपने केमिकल इक्विवेलेंट से ओवरव्यू किया तो भी चलेगा, लेकिन हमें नहीं पता, स्टिल आप उसके लिए अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो। सो, बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, what is the outcome of chemical reaction that takes place in the negative plate of lead acid battery during discharging. Discharge होते वक्त, ठीक है, लीड एसिड बैटरी में हमारा क्या केमिकल आउटकम होता है, क्या हमारा एक रिएक्शन देखने को मिलता है, ठीक है, कौन से प्लेट पे, नेगेटिव प्लेट पे, तो उस पर हमारा लीड सल्फेट देखने को मिलता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Okay, lead sulphate P B S O four इसको हम लोग कहते हैं। ओके, ड्यूरिंग डिस्चार्ज हमारे नेगेटिव प्लेट पे, ठीक है, ये लीड सल्फेट देखते हैं। और पॉजिटिव प्लेट पे भी आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट सिमिलर टाइप का क्वेश्चन है, आपको ये ध्यान में रखना होगा कि what is outcome of positive plate after the chemical reaction in lead acid battery during charging. अब चार्जिंग के वक्त, ठीक है, सिमिलर आपको दोनों भी ध्यान में रखना होगा। ड्यूरिंग चार्जिंग पॉजिटिव प्लेट पे हमारा क्या देखने को मिलता है, lead peroxide. Okay, lead peroxide. Negative plate पे सिर्फ लीड ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो आपको चार ऑप्शन जो है आपको अच्छी तरीके से ध्यान में रखने होगी ये एक ही क्वेश्चन में, ठीक है। ड्यूरिंग पॉजिटिव प्लेट पे हमारा क्या होता है, ठीक है, और नेगेटिव प्लेट पे क्या होता है करके चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दोनों के तहत। ओके, ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, क्वेश्चन क्या है हमारे पास, what is the purpose of separator in a lead acid battery. Lead acid battery में जो है, ठीक है, सेपरेटर का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, सो that हम लोग शॉर्ट शॉर्ट सर्किट जो रहता है बिटवीन पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेट में वो अवॉइड कर सके। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। What is the purpose of separator in a lead acid battery, हमें शॉर्ट सर्किट अवॉइड करने के लिए इसको हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which instrument is used to measure a specific gravity of electrolyte in a lead acid battery. अभी हमने इसके पहले भी एक सेम क्वेश्चन देख लिया था, ठीक है, तो ये रहता है हमारा हाइड्रोमीटर गाइस, ठीक है, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ये हाइड्रोमीटर है हमारा। इससे हम लोग जो स्पेसिफिक ग्रेविटी रहती है इलेक्ट्रोलाइट की लीड एसिड बैटरी में हम लोग मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is not the defect in a secondary cell. Secondary cell में इसमें से कौन सा एक डिफेक्ट नहीं है, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। वो है हमारा लोकल एक्शन। देखिए लोकल एक्शन जो है और पोलराइजेशन जो है वो हमारा प्राइमरी सेल का डिफेक्ट है। ओके, बट ये सेकेंडरी सेल में हमारे तीन डिफेक्ट आते हैं, बकलिंग, पार्शियल शॉर्ट और हार्ड सल्फेशन। सो देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, which is the cause of buckling defect in a lead acid battery. ठीक है, लीड एसिड बैटरी में बकलिंग डिफेक्ट का क्या महत्व है, उसका कारण क्या बोला है, कॉज और इफेक्ट दोनों भी आपको ध्यान में रखना होगा। उसका कारण क्या है, देखिए ड्यू टू ओवर चार्जिंग और ओवर डिस्चार्जिंग ये बकलिंग इफेक्ट जो है हमें देखने को मिलता है। इसका मतलब क्या है, जो बेंडिंग होती है इलेक्ट्रोड की due due to the over charging and discharging and improper electrolyte and temperature, it is known as a buckling. इसका कारण क्या है, जो हम लोग ओवर चार्जिंग और ओवर डिस्चार्जिंग करते हैं ना, उसी के कारण हमें बेंडिंग जो है देखने को मिलता है, बेंडिंग ऑफ इलेक्ट्रोड। अभी देखिए बेंडिंग ऑफ इलेक्ट्रोड ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है कि बकलिंग इफेक्ट का इफेक्ट क्या हो सकता है करके, ठीक है। इसका इफेक्ट क्या है कि इसके कारण जो इलेक्ट्रोड्स है वो बेंड हो जाते हैं, ठीक है। इसको और इस इफेक्ट को क्या कहते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, वो रहेगा हमारा बकलिंग इफेक्ट। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। मैं आशा करता हूँ कि सगळे प्रश्न तुम्हाला समजत असेल। वळूया आपल्या नवीन प्रश्नाकडे। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, how local action defect is prevented in a voltaic cell. Okay, local action defect को किस तरीके से प्रिवेंट किया जाता है, by amalgamating the zinc plate. The local action is prevented by amalgamating the zinc plate with a mercury. To do so, the zinc plate is immersed in a dilute sulfuric acid for a short time and afterward mercury is rubbed over its surface. Option D यहाँ पे हमारा correct answer आ जाएगा। Next question is, what does the letter Z indicates in the formula M is equals to Z uh, divided by I T. Okay, इसको हम लोग कहते हैं, Z का मीनिंग क्या होता है, उसका मीनिंग रहता है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, E C E उसको हम लोग कहते हैं, E C E of a electrolyte. Okay, जो मास रहता है guys, it is directly proportional to E C E, ये ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, which apparatus is used in used to check the charging condition of a voltage in a battery. ठीक है, कौन सा apparatus use करते हैं to check the charging condition of a voltage in a battery, उसको हम लोग कहते हैं हाई रेट डिस्चार्ज टेस्टर। ये आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, next question is, which electrolyte is used in Edison cell. अब देखिए एडिसन सेल में कौन सा इलेक्ट्रोलाइट यूज किया जाता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफी कबार आपको ऐसा भी आपको इमेज दिया जा सकता है और जिससे आपको एक आध पोर्शन को मार्क करके, जैसे लाइक एक्स और वाई, और आपको पूछा जा सकता है कि ये कौन सा पोर्शन है करके, तो आपको अच्छी तरीके से बाकी सारे सेल्स के इमेजेस भी ध्यान में रखनी होगी। ठीक है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता देता हूँ। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट इसमें आपको एक बाइफर्केशन आपको प्रोवाइड कराता हूँ बिटवीन लीड एसिड सेल और एडिसन सेल, जिसको हम लोग निकल आयन सेल कर भी कहते सेल करके भी कहते हैं। ठीक है, इसमें पॉजिटिव प्लेट जो हमारे लीड पेरोक्साइड के रहते हैं, एडिसन सेल में निकल हाइड्रोक्साइड और निकल ऑक्साइड के रहते हैं। ठीक है, नेगेटिव प्लेट स्पॉन्ज लीड के रहते हैं, जैसे हमने इसका क्वेश्चन भी देखा था। ठीक है, इसी तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। ओके, और इसमें रहते हैं हमारे निगेटिव प्लेट आयन की। ओके, तो इस तरीके से जो क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे अभी हमने क्वेश्चन पूछा था कि जो हमारा इलेक्ट्रोलाइट एडिसन सेल में कौन सा यूज होता है, ठीक है, वो रहता है के ओ एच। के ओ एच का ही मतलब होता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के। इसी क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड मतलब ही क्या, K O H, ठीक है। ये इसका मैंने आपको केमिकल इक्विवेलेंट केमिकल नेम बता दिया, ठीक है। इसका एवरेज ई एम एफ कितना होता है, इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है, इसकी ए एच और डब्ल्यू एच एफिशिएंसी कितनी है, इसकी कॉस्ट कैसी है, लाइफ कैसी है, और इसकी बाकी डिटेल्स भी यहाँ पे मैंने मेंशन कर करके इसको आप पढ़ सकते हो। मेजरली ये जो तीन फैक्टर्स है और इसका आपको जो एफिशिएंसी के ऊपर डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज का सेशन गाइस, सेल्स और Batteries के ऊपर ये मल्टीपल एग्जामिनेशन में भी आपको काम में आ सकता है। आपको आज का सेशन कैसा लगा मुझे जरूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट सेशन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। How many cells of two point five volt E M F and internal resistance of point five ohms would be required to pass a current of two point five ampere through a resistance of fifty ohms. इसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा, ठीक है। आपको हमारे मॉक टेस्ट को डेफिनेटली ज्वाइन करना है गाइस, ठीक है। जो ड्रीम, ठीक है, ट्वेंटी फाइव कूपन है, ये आप उसको कूपन कोड को लगाइएगा और आपको डेफिनेटली इसमें फिफ्टी रुपीज़ ऑफ होकर आपको मॉक टेस्ट को अच्छी तरीके से अभी से प्रैक्टिस करानी है। आपको और कोई भी बाकी रिक्वायरमेंट होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते चलेगा। आपको हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs और हमारे COACHIFY को यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल से कनेक्टेड रहेगा सो that हम लोग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और अपडेट आपको प्रोवाइड कराते रहे। कोई भी रिक्वायरमेंट है तो प्लीज़ मुझसे शेयर कीजिएगा। So thank you for watching this session guys, have a nice day. मिलते हैं अभी हमारे नेक्स्ट सेशन में।